तो एडिशन का कोई एक क्राइटेरिया हैं कैसे हम डेसिमल हैं जैसे हमारे सिम्पल नंबर से सेम वैसे ही हम एडिशन करते हैं जैसे हमारे पास टू नंबर गिवन हैं 4, 3, 2 और इसमें एड किया था हमने 5, 3, 4 ठीक हैं 4 प्लस 2, 6, 3 प्लस 3, 6, 4 प्लस 5, 9 ठीक हैं यह सिम्पल एडिशन है बट अगर हमारे पास अब आती है डेसिमल की करते हैं यही नंबर हमारे पास गिवन है इसमें हम डेसिमल और लगा देते हैं 3, 9, 7 करते हैं और 5, 1 ओके हमें अब यह डेसिमल नंबर गिवन है इनकी एडिशन करनी है तो क्या करेंगे सिम्पल जैसे हमने यह वाली एडिशन करी थी सेम वैसे ही बट एक चीज़ यह हमारी जो डेसिमल है उसका ध्यान रखना है कि डेसिमल के नीचे डेसिमल जितने डेसिमल से डिजिट्स एडिट्स से यह जो हमारे होते हैं जिनको हमें एड करते हैं इनको एडिट्स बोलते ह decimal के नीचे decimal 2 प्लस 4, 6 3 प्लस 3, 6 4 प्लस 5, 9 ओके, ठीक है यह तो by chance हमारे ऐसे number आगे कि हमें जो है किसी भी उसमें carry नहीं आया अगर carry की बात करें suppose यहां पर हमारा 3 आ जाता तो 7 प्लस 3, 10 ठीक है तो यहां भी simple वैसे ही carry होता जैसे हम हमारी normal जो addition होती है उसमें carry करते हैं ओके students तो यही वाली चीज हमें बस ध्यान रखनी हैं और यहां मैंने आपकी like decimals ली थी अगर हमारे पास unlike decimals आती हैं तो पहले उनको like decimal में convert करेंगे और like decimal में convert करने के बाद फिर उसकी simple addition करेंगे ओके students e part will solve e part of question number 1 56.87 यह तो आप सब लोगों को read करना आई गया होगा कि number को कैसे read करते हैं 432.93 this is 18.76 and last one is 0.38 okay in this question by chance the decimals are like decimals if they are not like decimals we firstly convert all the decimals into like decimals okay this is we have to add these numbers 7 plus 3 10 10 plus 6 16 16 plus 8 24 यहां से 2 कैरी होगा और वो यहां चला जाएगा 8 plus 2 10 10 plus 9 19 19 plus 7 26 26 और 26 में 3 आट करेंगे 1 कैरी आप देखो जैसे यहां number नहीं था तो इनको भी हम same बनाने के लिए ताकि confusion ना हो यहां हम हर place पे 0 लगा सकते हैं तो कैरी 1 1 plus 4 5 आंसर इस 508.94 ओके स्टुडेंट्स क्लियर है सिंपल एडिशन करेंगे डेसिमल के नीचे डेसिमल यहां अगर उपर सब में 2-2 डेसिट्स हैं डेसिमल के बाद तो यहां भी सेम वही आना चीए ओके और कोई डिफरेंस नहीं है और सिंपल एडिशन है जैसे आप लोगों ने इससे पहले वाले जो चैप्टर से लार्ज नमबर वाला उसमें जो एडिशन करी थी ओके स्टुडेंस ठीक है next is second question add the following decimals first question में हमें as it is statement given थी और add करना था next में हमें numbers given है उनको हम पहले क्या करेंगे like fraction में change करेंगे पर उसके बाद ऐसे column method से column wise लिखके और फिर उनकी addition करेंगे okay students ठीक है question number 2 part F it is 0.23 ऐसे हमें comma की horizontal form में given है हमें उसको vertical में convert करना है चीक है तो क्या करेंगे 17.77 7.777 and 77.7 ये देखो सारी हमारी कैसी fraction है unlike fraction है तो इसको like में convert करेंगे तो ये सारी zeros लगाके और इसके अब addition करेंगे 7.7 प्लस 3 10 प्लस 7 17 1 कैरी 1 प्लस 2 त्री 3 प्लस 7 तन 10 प्लस 7 इस 17 and 17 प्लस 7 इस 24 decimal के नीचे decimal 2 कैरी 2 प्लस 7 9 9 प्लस 7 16 और 16 में 7 एड करेंगे कितना आएगा 23 2 प्लस 1 त्री 3 प्लस 7 तन तो हमारी इस टाइप से इस वाले कोशन की addition हो जाएगी ठीक है इससे next है कोशन नमबर 3 3 कोशन में भी हमें statement given है column wise लिखेंगे और उनकी addition करेंगे okay students clear है next we will solve question number 4 in question number 4 we have to find the difference difference means subtraction करनी है E part 827.003 and 739.003 7.64 okay students इनकी करनी हमें subtraction ठीक है जैसे addition करी थी same ऐसे ही क्या करेंगे हमारा जो normal subtraction होती है same वैसे ही होगी but हमें क्या करना है जो हमारा decimal place है उसका हमें ध्यान रखना है कि decimal के नीचे ही decimal आना चाहिए देखो यहां 3 digits है तो answer में भी हमारी 3 digits से पहले decimal आएगा okay students ठीक है तो यहां क्या करेंगे देखो नीचे 3 है उपर 3 है नीचे 4 है तो 3 चोटा है तो यहां से 1 बोरो करेंगे यह बन जाएगा 13 this is 9 9 16 11 and 7 तो 13 में से 4 minus किया तो कितना आया 9 9 में से 6 3 9 में से 7 2 और decimal के नीचे decimal 16 में से 9 minus करेंगे तो कितना आएगा 16 में से 9 minus किया 8 11 में से 3 गया 8 और 7 में से 7 0 okay students तो यह था हमारा subtraction का ठीक है next है question number 5 subtract number from other number मैंने क्या बताया था कि from के बाद जो number आता है वो उपर लिखके और दूसरे वाला number नीचे करके subtract करते हूं okay students ठीक है तो caution number 6 भी ऐसा ही है और हम यहां तक ही caution करेंगे ठीक है that's all for today thank you and have a nice day